हमारे कोरोना वरियर्स, हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स, अब कल्पना कर सकते हैं जी, जब चाड़ों तरफ भाई कहीं किसी से कोरोना आ जाएगा तो, ऐसे समझ डूटी करना, अपनी जिम्दमाजों के निभाना, इस छोटी सीचा नहीं है, इसका गर्वर करना चाहिए, उन सब के प्रयासों का प्रणाम है, कि देश ने आज ये करके दिखाया, हम जड़ा भुदकाल की तरफ देखें, ये आलोचना के लिए नहीं है, उस सितियों को हमने जीया है, कभी चेचक की बात होती थी, कितना भाई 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 जाता था, पोलियों कितना डरावना लगता उसकी वैक्षिन पाने के लिए क्या क्या मेहनत करनी पड़ते दी, कितनी तकलीवें उटानी पड़ते दी, मिलेगा, कम मिलेगा, कितना मिलेगा, कैसे मिलेगा, कहसे लगाए, ये दिन हमने भीता है, ऐसी स्थितिमें, उन दिनों को गरियात करे तो पता जलेगा, आश जिन को थर्ड वर कंट्री में गिना जाता है वो देश मानोजात के कल्जान के लिए वैक्शिन लेकर प्याजा है इतने कम समय में मिशन मोड में हमारे वैज्ञानिक भी जुटे रहे ये मानोजात के हितिहास में भारत के योगदान एक गवरव पुल गाता है इसका हम गवरव करें और उसी मेंसे नए आत्मिश्वास की प्रणा भी जटे है हमने उस नए आत्मिश्वास की प्रणा को जगाने के ऐसे प्रयासों को आज देश गर्व कर सकता है कि दुनिया का सबसे एक बड़ा टीका करना भ्यान इसी मेरे देश में छल रहा है विश्व में तींज गती से टीका करना कहीं हो रहा है तो इसी हम सब की माँ भारती के गोद में हो रहा हूँ और भारत का ये सामर्थ है कहां नहीं पहुंचा है करोना ने भारत को दुनिया के रहा है रिस्तों में एक नई ताकत दी है जब शुरू आयों पहें कौन सी दवाई काम करेंगी वैक्सिन नहीं थी तो सारा विश्व का ध्यान भारत की दवाईयों पर गया विश्व में फार्मसी के हब के रूप में भारत उभर करके आया देड़ सो देशों में दवाई पहुंचाने का काम उस संकटकाल में भी इस देश ने किया है मानवजाद के रख्षा के लिए हैं फिश ही नहीं इतना ही नहीं इन समय वैक्सिन के सबन में भी है विश्व बड़े गर्व के साथ कहता है कि हमारे पास भारत की वैक्सिन आ गई है हमारे पास भारत की वैक्सिन आ गई है हम सब को बादू है कि दुनिया के बड़े बड़े अस्पताल में भी है बड़े बड़े लोग भी जब आपरेशन कराने जाते हैं कोई बड़े मेजर आपरेशन के लिए और आपरेशन थेयटर में जाने के बाद पट्रिया सुनो रून के पहले उसकी आखे ढूंती है कि कोई हिंदुस्तानी डॉक्टर है कि नहीं है और जैसे ही एकाद टीम के अंदर एकाद भी हिंदुस्तानी डॉक्टर दिखता है न उसका विश्वास हो जाता है अब आपर से यह देश ने कमाया है इसका में गर्व होना चाहिए और इसलिए इसी गर्व को ले करके